आज आपको में कुछ पाइप के और त्यूबिंग के बारे में बताना चाहरा था कि कैसे नाते हैं तो उसका बहुत असान सा बाइप जो है इंटरनल लाट इंटरनल डाया इसका नाते हैं जिससे कि हमें पाइप का प्रफिण जाता है कि और अगर हम किसी ट्यूब को देखें तो हम उसका आउटर यानि यहां से यह नापते हैं तो हमें पचल जाता है ट्यूबिंग क्या है यह इसी तरह मेरे पाद यह एक होज है यह एर होज है तो इसका अंदर का इस वक्त इसके अंदर वो लगा हुआ है इसको हम बाहर से नापते है इसको हम होज को जो है अंदर से नापते हैं हमें पर चल जाता है तो मैं भाप दिखाता हूं कि यह कहने में बहुत असा जूमला लगा can यहां से ना पें यहां से नाMake ले तो आपको पड़ चल जाएगा लेकिन इसा होता नहीं है, मैं आपके सामने इसको नाप रहा हूँ, कि ये आप इसको आगर आप देखरे होंगे, ये हाफ इंच से तो बहुत बड़ा है, और अगर अगर आप आटर टाय तराइ आप त्लाश करे रहे हैं तो ये के और बढ़ा हो गया तो यह हाफ इंच का कहीं दिखाई की नहीं पर हो फिर यह हाफ इंच का क्यों है अगर हम इस इसको इस में देखें तो यह हाफ इंच इबाकडा लिखार आए कि हाफ इंच की का अलबो का अंधर लगवा है उसकी वज़ा Cash के इसकी जो थिकनिस वॉल होती है उसके अंदर गुंजाइश होती है इस तरफ जाने की तो हम यह नाप सकते हैं और हमें पिठिया राता है कि यह हाफ इंच का पाइप है मैं आपको दूसरा बताता हूं अब मैं आपको जो है टीविंग के बारे में बताता हूं जो होती है है एचक की इसके अंदर यह प्लास्टिक इसको आप चाहे कहलें यह भी वही चीज है यह बलेक कलर के अंदर है इसको भी हम और से नपते हैं तो यह भी ट्यूबिंग है कि यह पाइप है तो अगर मैं इसको नापूं तो यह भी जो है तक्रीबन क्वाटर इंच आप यहां पर नदर आ रहा होगा तो मैं इसको नापन तो यह वह भी ट्यूबिंग है इसको हम अंदर से नहीं नापते हैं लेकिन अगर आप यह गलती कर गए मैं आपको दुस्ता दिखाता हूं अगर मैं आपको यहां दिखाऊं को कि अगर आप इसको यहां मेजर करें इस कॉपर को दिए एक्जेक्ट क्वाटर तो आप जो है दोके में आसकते हैं कि यह ट्यूबिंग है लेकिन यह कॉटर इंच की नहीं है यह ट्यूबिंग है जिसको कि मैं इस कंप्रेशन और से मैं इसको कंफर्म कर ले दाओ तो सब्से बड़ा मस्तब्ता होता कि आपको यह बाप पता होने चाहिए कि है यह पाइप नहीं है तो इसको हम कैसे न पिगे इसको अगर मैं यहां से करों तो यह एक्जक्ट आपको two के पास आप देख रहोंगे कि यह two inch का outer डाया इसके अंदर मुझे मिल गया कि यह two inch का डाया इसको हम इंटेंससे नहीं नापते इस्टेनलेस टील जो है वो आउटर डाया नापा जाता है अच्छा मैं आपको एक और चीज़ बताओं अब ये एक ट्यूब है दायरा अगर हम इसको नाप रहे हैं आउटर तो हम इसको भी नाप सकते हैं ये पैक्स कलाती है ये अमरीगा कैनडा में तमाम पाइप गरों के हम इसको इसको हम इसतमाल कर रहे होते हैं तो मैं आपको इसके बारे में दिखाता हूं के अगर मैं इसको ना पूँँ ये हाफ इन्च की है ट्यूब आप देख रहा हूंगे और अगर मैं इन्टrion डाया करूं तक किया चीज़ है यह सीटी ऐस यानि कॉपर ट्यूबिंग साइज हैं ये मेरे पास एक है इसको मैं कंसॉम करना चाहरा हूं तो आप इसके अंदर देखेंगे कि यहां लिखावा है हाफ इंच CTS हाफ इंच cts लिखा वा आपको दिखाई दे रहा होगा इसके अंदर अगर मैं इसको डालू इस ट्यूब को ती ये बिल्कुल इसके अंदर एक्जएक्ट फिक्स हो गई हाफ इंच के अंदर लेकिन ये तो हाफ इंच है यह नहीं लेकिन इसके बावजूद ये आप इसको ज बढ़ा है आप देख रहा होंगे इसका बहुत बढ़ा है और अगर आप इसको इंटरनल डाय करें तो भी ये हाफ इंच से बढ़ा है हाफ इंच से बढ़ा है इसका मतलब इंटरनल डाय इसकी वज़ा क्या है कि इसके अंदर और यह हाफ इंच का इसकी वज़ा यह है कि य यह भी हाफ इंच के अंदर चला जाता है तो यह मेरे पास एक ट्यूबिंग की आपको एक मिसाल है मतलब आपको यह बताना चाहरा हूं कि आप इसको नाप रहे हैं लेकिन नापने से कंसम नहीं हो रहा कि यह हाफ इंच यह नहीं है यह सारी चीज़ें आप जो है एक्सपेरियंस से सीखेंगे मैं आपको एक और मिसाल देता हूं यह मेरे पास एक ट्यूब है इस ट्यूब के उपर लिखावा है त्री एट यह लिखावा है यहां पर मेरा अंगुड़े के इंटर्नल डाया तो आप कंफ्यूद हो सकते हैं लेकिन न यह इंटर्नल नहीं ना पजाता यह और एक्सटर्नल ना पजाता है लेकिन जब आप इसको देखेंगे तो यह एक्ज़ेक्ट्री एट होगा अब मैं आपको बता देता हूं एक रफ आइडिया में कि यह जो पैक इसकों आप पीवीडे सी न हिए यह मेंधु यह जाता है यह जो पीवीजी है इसको अ इंटर्नल डाया ना पजाता है कौपर जो हैं कौपर ट्यूबिश इसको हूं और यह जो मेरे पास स्टील की ट्यूबिंग है इसको हम आउटसाइड डाया पे नापते हैं और हम जो पाइप है किसी भी किसिम का उसको हम इंटरनल डाया पाइप से मतलब यह रख यह पाइप इसको हम इंटरनल डाया से नापते हैं तो यह सब चीज़ें आप सीख हुआ ताकि आप यह समझ जाएं कि इसमें ट्यूब कौन सी है होस कौन सा है पाइप कौन सा है मिसाल की तौर पर मैं इसको हमेशा पाइप बोलता हूं लेकिन दिरसल यह ट्यूब है शुक्रिया